हलो एंड वेलकूम स्वागत है आप सभी का हमारे शो में जिसका नाम है वास्तु विजडिम मैं हूँ राधा और मेरे साथ है गिरेंद्र भारती जी इस शो पर हम डिसकस करते हैं वास्तु विजडिम के बारे में आज कल की लाइफ इतनी करियर ओरियंटेड और भागदोर भरी हो गई है कि हम खुद के लिए सुकून के दो पल भी नहीं निकाल पाते हमारे पास इतना वक भी नहीं है कि हम आराम से दो मिनिट बैठ कर सिर्फ हमारे थौट्स के साथ गुज़ारे क्या ऐसे में हम कभी भी पॉपस या उसकी क्लारिटी के बारे में सोच पाते हैं नहीं सोचने वाली बात ये है कि हमने अपनी लाइफ ऐसे किस तरह से मोल्ड कर दी है कि क्लारिटी ओफ पॉपस जैसी बड़ी चीज हमारी प्रायोरिटी लिस्ट में ही नहीं है तो चलिए, आज आप अराम से बैठ जाएए, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं clarity of purpose के बारे में गिरेंद्र जी, बहुत-बहुत स्वागत है आपका हमारे इस शो में नमस्कार सबसे पहले तो आप हमारी audience को ये बताईए कि clarity of purpose है क्या ये टर्म हम क्यों यूज कर रहे हैं और वास्तों wisdom के थरू clarity of purpose का मीनिंग क्या है जब मेरे पास कोई कभी client आता है तो आप इस बात को समझे कि मोश्टी लोगों की problem क्या है कहते हैं जी हमको बहुत सारा पैसा चाहिए या कोई कहते है जिवन में सुकून नहीं है अब यह बहुत abstract बाते हैं आपको पैसा चाहिए कितना पैसा चाहिए है हाँ exact बताई किसी आदमी के लिए 5 लाग रुपे बहुत जादा है किसी के लिए 50 करोड़ भी कुछ नहीं है ये आप करते हैं लाइश में सुकून नहीं है किस reference में सुकून नहीं है, आपको health के reference में नहीं है, आपको relationship के reference में नहीं है, या आपका meditation deeper नहीं होता, किस point of view से आप कहते हैं कि मेरे को सुकून नहीं है, जब भी कोई मेरे पास आता है तो मैं उसे सबसे पहले ये कहता हूँ कि आप इस बात को clarify करें कि आपको exactly चाहिए क्य मेरा ये कहना है और ये मानना है हमेशा से, इस सिरफ दो question पूछने जैसे, हो यह है कि मुझे क्या चाहिए और मैं उसके लिए क्या कर सकता हूँ, इसके अलावा सब कुछ distraction है, जब तक आप एक या दो चीज़े ऐसी find out नहीं करते, तब तक आप ये समलाब कुछ करी नहीं एक book है, The One Thing के नाम से, इसके writer है Gary Keller, इन्होंने real estate की दुनिया की सबसे बड़ी company create करी, तो आप समझ सकते हैं, गर ये कुछ कहेंगे तो उसमें कितना वज़न होगा, इतनी important book है, I don't know how many times I have read it already, जब भी मेरे को लगता है, मैं थोड़ा सा भी अपने focus से हट रहा हूँ, तो I always go back and again I read that book, और ये बात कहते हैं कि आपकी life में कोई एक चीज ऐसी ढूम लो, जो सबसे important हो, और अपनी बाकी सारे जिन्दी को उसके आसपास घूमने दो, ये कहते हैं, जो real life होती है, उसमें कोई balance नहीं होता, क्योंकि वो एक चीज के चारो तरफ घूमते हैं, तो बाकी सारे चीजों में chaos आना, imbalance आएगा ही, clarity of purpose से मेरा मतलब हमेशा से यही रहा है कि you should know exactly what you want, वो कौन सी ऐसी चीज है जिससे आपकी सांसे चलती है, तो क्या है कि आप एक life में real success को पा सकते हैं, हमारे लिए तो बहुत आसान है, हम तो 5 मिनिट की बात करके समझ जाते हैं कि ये actually बोल कहा से रहा है, इसको exactly चाहिए क्या, clarity of purpose चाहिए और इतना precisely चाहिए, क्योंकि जरूरी निया कि आप पूरी किताब भर दे कि आपकी life में क्या गोल से, जितना precise होगा उतना ही अच्छा होगा, वास्तु विज्डिम हमें किस तरह से help करता है in clarity of purpose? Ultimately, वास्तु विज्डिम is nothing but a combination of techniques from the west and from the eastern thoughts, from science and from mysticism, हम सब को combine करके कैसा system हमने बनाया है, जिससे हम आदनी को एक ऐसी life जीने की तरफ प्लेरिद करते हैं, जो full of happiness होती है, जब भी हमारे पास कोई client आता है, तो एक technique है mind mapping के नाम से, उसको हम इस्तेमाल करते हैं, मैं उसको define क कर लेता हूं, दो चीजों में, नंबर एक problem क्या है, दो तरे के लोग आएंगे न, यहां तो उनको को problem है, नंबर दो, चाहिए क्या, चाहिए क्या गाना चाहता है, उसके around हम लोग फिर अपना structure खड़ा करते हैं, कि इसको वास्तु से देखना है, energy से देखना है, फैंक्श के थ्रू, उसके उपर हम लोग काम करते हैं, आप से मैं सिर्फ एक help आती हूं, कि clarity of purpose is related, जो आम जनता है, including me, हम अपनी रोज मर्रा की life में ऐसी कौन सी चीजे कर सकते हैं, जिससे clarity में हमें help भी मिले, और जो हमने achieve करने के लिए goal set कि हैं, वो हम achieve भी कर पाएं, एक बात में क्या personality है, आपकी क्या shortcomings हैं, आपकी क्या खासियत हैं, जो आपको life में दे कर भीजी हैं, उनका आपको पता चल जाए, आपको पैसा कहां से आने वाला है, आपको pains कहां से आएंगे, आपको gains कहां से आएंगे, आप क्या profession करने वाले हो, कौन सी चीजों से आपको दूर रहन चाहिए, किस कलर के कपड़े आपको पहनने चाहिए, आपको कौन से जैमी स्टोंस पहनने चाहिए, किन चीजों को अपने से दूर रखना चाहिए, क्या numbers आपके लिए favorable है, यहां तक कि आपके mobile में display image कौन सी होनी चाहिए, हम यहां तक की clarity देते हैं, तो हम वो कौन सा planet activate कर हम को help करे, तो that is another way, astrology is another way to give clarity to a person, कि वही exactly आपको क्या करना चाहिए, एक बहुत अच्छी टेकनिक है गोल सेटिंग की, इसके अंदर इसको रशिन डॉल टेकनिक बोलते है, आपने रशिन डॉल अगर देखी हो कि एक बहुत बड़ी डॉल होती है, उसके अंदर एक छोटी होगा, मेरा क्या फीजिकल स्ट्रक्चर होगा, मैं किसके साथ रह रही होंगी, वो मेरा घर कैसा होगा, whatever you want to visualize, एक साल बाद का आपको मास्टर वीजन लिखना है, उसके बाद आपको उसके छोटी डॉल को पकड़ना है छे महीने बाद की, फिर आपको ये लिखना है छे मह तो अगर आप कल वाले पर आजाओगे, तो इसका मतलब है आपको कल ऐसा क्या काम करना है, जो आपके उस एक साल वाले गोल को पूरा करने के लिए, तो आप एक ट्रैक के ओपर काम करना शुरू कर दोगे, और गोल्स के साथ-साथ अचीवमेंट्स, दोनों चीजे एक साथ आने शुरू हो जाएंगे, तो आप सबोज किसे आपको देरादून से दिल्ली जाना है, और आपको कार से जाना है, तो आप क्या करेंगे, आप हर जगा वो रस्ता लोगे, जो आपको मिनिमम टाइम में और सेफली आपको दिल्ली पहुचा दे, यह आपकी चोईस है कि साथ इंटर्व्यू कर रहे हैं, अगर आप चाहती तो कुछ और भी कर सकती थी, लेकिन जब भी हम एक चोईस लेते हैं, तो हम बाउंड हो जाते हैं उस तरह की लाइफ जीने के लिए, जैसे अभी आप जो बाते सुन रही हैं, अगर आप इस पर एक्ट करेंगी तो, नही करेंगी तो लाइफ दूसरी तरह से जाएगी, मैं हर पल कौन सी चॉइस लूँगा, यह इस बात पर डिसाइड करेगा कि मेर को यह पता है कि मेर को एक साल बात पहुंचना का है, अगर मुझे पता ही नहीं है, तो मैं कोई सा भी रास्ता ले लूँगा, और मैं कहीं भी प करना है, जो मेरे उस एक साल बाद वाले गोल तक पहुंचाता हूँ. तो मिलते हैं आपसे हमारे अगले एपिसोड में, साइनिंग ओफ इस अमेजिंग कोट बाई रूमी, राच सेज, वाइड यू स्टे इन प्रिजन, विन दोर इस वाइड ओपन, सोचिएगा जरूर इस बारे में, तो अपनी थिंकिंग पॉजटिव रखिये, अच्छा साइनिंग ओफ बबाई झाले ओफ इस वाइड रखिये, वाइड प्रिजन, साइनि थारे में, साइनिग पॉजटिव रखिया जरूर इस वाइड बबाई वाइड प।